राकेश भाई, ये बताइए आप, जिस कानून व्यवस्था का डंका यहां से लेकर गुजरात तक आप पीटते हैं, योगी मॉडल कहा जाता है, बुलडोजर मॉडल कहा जाता है, एनसीआरबी का डाटा आपके हक में क्यों नहीं जाता है? हाथरस कांड हो या इसके अलावा तमाम जो विपक्ष के नेताओं ने गिनवाया, यह एक बड़ा सवाल है, ये एक बड़ा सवाल है। इसका सॉल्यूशन क्या है, कैसे आप जाएंगे चुनाव में?
देखिए 2017 का विधानसभा चुनाव हमने कानून
भैया आप सुन लीजिए, भैया इंद्रजीत भाई आप देखिए डिस्टर्ब कर रहे हैं, डिस्टर्ब सुनिए, आप बोल रहे हैं सब सुन रहे हैं।
देखिए 2000 हाँ
गुंजेश एक मिनट, इंद्रजीत भाई ऐसे आप जनता का जवाब, एक मिनट, हम आपको माइक देंगे तो बोलिएगा जी, बोलिए। आपस में नहीं, आपस में नहीं, आपस में नहीं, प्लीज प्लीज आपस में नहीं। भैया
देखिए 2017 का विधानसभा चुनाव इस उत्तर प्रदेश,
आप सुन लीजिए, भैया सुन लीजिए, प्लीज सुन लीजिए जरा।
देखिए 2017 का विधानसभा चुनाव में हमने कहा था ना गुंडा राज ना भ्रष्टाचार, और हमने परिवर्तन करके दिखाया है। और आज 2022 का विधानसभा चुनाव उत्तर प्रदेश में केवल कानून व्यवस्था के मुद्दे पर सबसे बड़ा मुद्दा माना गया था और उत्तर प्रदेश की जनता ने भरपूर आशीर्वाद दिया। और कारण है कि इसी उत्तर प्रदेश में कोई ऐसा जिला नहीं था जहां दंगे ना होते हो। हमने उत्तर प्रदेश से दंगों को समाप्त करने का काम किया है। आज कहीं कर्फ्यू नहीं लगता है। उत्तर प्रदेश में हर जिले में एक माफिया को कमान संभाल रखी थी कि जाएंगे तो अतीक अहमद चलाएगा, कहीं मुख्तार अंसारी चलाएगा, कहीं मुकीम काला चलाएगा, कहीं खान मुबारक चलाएगा, ये कहीं सलीम सोहराब रुस्तम चलाएगा।
आप जो कह रहे हैं उस पर जनता, एक बार जनता से पूछ लेते हैं, थोड़ा सा पीछे चलिए जरा, आप लोग 5 कदम पीछे चलिए।
इन्हीं की सरकार एनसीआरबी
एक मिनट, अभी पूछ लेता हूं, अभी पूछ लेता हूं, अभी पूछ लेता हूं। अब ये बताइए, कानून व्यवस्था पर चुनाव हो रहा है, एक मिनट सुन लीजिए, एक मिनट सुन लीजिए, आ रहे हैं, आ रहे हैं, हम तय करेंगे, आप तय करेंगे। एक मिनट, एक मिनट, थोड़ा धैर्य रखिए, वापस आप ही के पास आ रहा हूं। कानून व्यवस्था किसके राज में बेहतर थी, BJP में या सपा के?
BJP BJP
Modi Sapa में, Sapa में।
Sapa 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 Sapa. Nadda ji को फोन किए थे, नड्डा जी को फोन किए थे कि नहीं आप?
कौन?
उनकी फॉर्च्यूनर चोरी हो गई। तथाकथित विश्व की सबसे बड़ी पार्टी लोग कहते हैं
बरामद भी आज हो गई, बरामद भी हो
नहीं बरामद चोरी हुई ना, चोरी हुई कि नहीं हुई? कहते हैं देश सुरक्षित हाथों में है और प्रदेश का इनके राष्ट्रीय अध्यक्ष के कहने पर फॉर्च्यूनर ही चोरी हो जा रही है।
बरामद भी हो गई।
अब ये
ये एक बड़ा सवाल है। अब मेरे पास डाटा आ गया है। अब देखिए, ठीक है, आ रहे हैं, अब थोड़ा शांत हो जाइए, थोड़ा सा शांत, थोड़ा पीछे चलिए, थोड़ा पीछे, थोड़ा पीछे, आ रहे हैं, आ रहे हैं। डाटा मेरे पास एक डाटा आ गया है, वो डाटा मैं आपको बता दूं और उसके बाद जनता के पास आ रहा हूं। शर्त एक है कि बीच में आप नहीं बोलेंगे, बीच में आप नहीं बोलेंगे, बस एक मिनट, एक मिनट, एक मिनट, सिर्फ एक मिनट। देखिए मेरे पास जो डाटा आया है वो डाटा जरा ले लीजिए। वो डाटा ये कहता है कि अब हमने बता दिया मुस्लिम वोटर किधर जा रहा है, सामान्य वोटर किधर जा रहा है। इसके अलावा ये बताइए कि SC ST voter किधर जा रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है लखनऊ के लिए, और वो डाटा मेरे पास आ गया है। ओबीसी के बाद देखिए SC ST voter, देखिए लखनऊ में SC ST voter जो है वो किसको वोट दे रहा है। SC ST voter में मेरे पास आंकड़ा आ गया है, मुझे बोलने दीजिए, डाटा तो मेरे पास है ना। 49% बीएसपी को जाता हुआ नजर आ रहा है, समाजवादी पार्टी को 10%, BJP को 35% और अदर्स को 6% जा रहा है। अंशु जी कुछ ऐड करना चाह रहे थे, जो आंकड़े हैं जो और ये जान लीजिए, ये जो आंकड़े हैं ना, ये इधर उधर से किसी एजेंसी से नहीं मंगाए गए हैं। हमारे रिपोर्टर्स 1000 प्रतियां छपाए, अलग अलग विधानसभाओं में गए, लोगों से बात की, आधार नंबर लिया, फोन नंबर लिया, ये वो आंकड़े हैं। इसलिए इस पर तो सवाल मत खड़े करिएगा। क्या कहेंगे इन आंकड़ों पर? यह आंकड़ा आपको फेवर नहीं कर रहा है उत्तर प्रदेश।
नहीं, हम कोई आंकड़े पर सवाल नहीं खड़ा कर रहे हैं। 22 लाख वोटर हैं लखनऊ लोकसभा में, अगर कुछ हजार सैंपल का सर्वे है तो वो ठीक है, आपने कराया, आपका आउटलुक है। कांग्रेस पार्टी मुद्दों पर बात कर रही है। हम युवाओं की जो अग्निवीर योजना, मैंने फिर से कहा कि 22 साल वालों को रिटायर कर रहे हैं और 73 साल के लोग कह रहे हैं हमको दोबारा मौका दो। दूसरा, किसानों का कर्जा माफी होना चाहिए, BJP उस पर नहीं बोलती। किसानों को एमएसपी गारंटी कानून को लेकर प्रधानमंत्री जी ने माफी भी मांगी काले कानूनों पर, और कहा ला के देंगे, आज तक कानून क्यों नहीं लाए? हम तो ये कह रहे हैं जाति की बात करिए, खूब धर्म की वो कर रहे हैं, जाति की आप कर रहे हैं, लेकिन युवाओं की बात क्यों नहीं हो रही, किसानों की बात क्यों नहीं हो रही?
जाति एक कटु सत्य है, इसको आप नकार देंगे?
बिल्कुल है, सत्य है, सत्य है, सत्य है, सत्य है।
एक कटु सत्य है कि नहीं है? जब टिकट बांटते हैं तो जाति देखते हैं कि नहीं देखते हैं?
ये सच है कि जाति को नकारा नहीं जा सकता, लेकिन देश हमारा नया भारत कैसे बनेगा? क्या जाति की बात करके बनेगा? क्या धर्म की बात करके? BJP के लोग आज अभी 19 तारीख को प्रथम चरण का चुनाव है, सुन लीजिए, 19 तारीख को प्रथम चरण का देश में चुनाव है। भारतीय जनता पार्टी के नेता रैलियों में जा रहे हैं, लेकिन हिम्मत नहीं जुटा पा रहे हैं कि अपना घोषणा पत्र ला पाए, संकल्प पत्र ला पाए।
आप कहते हैं अग्निवीर 3 साल में रिटायर करेंगे, 5 साल में। नेता चाहिए 73 साल वाला और नौकरी में 5 साल रिटायर कर देंगे, कैसे चलेगा भैया ऐसे?
देखिए, मुझे लगता है देश की सेना को लेकर के केवल राजनीतिक बयानबाजी नहीं करनी चाहिए। दुर्भाग्य यह है कि कांग्रेस हमेशा सेना को लेकर के राजनीति करती है, कभी सेनाध्यक्ष को गुंडा कह देगी, कभी सर्जिकल स्ट्राइक और एयर स्ट्राइक पर सवाल खड़ा करने लगेगी। देश के नौजवान मजबूत होने चाहिए, देश सेवा से ओतप्रोत होने चाहिए।
ठीक है, हमारे पास देखिए सवर्ण वोटरों का डाटा आ गया। इसके बाद सर आपके पास आ रहा हूं, इसके बाद आपके पास आ रहा हूं, बहुत देर से आप खड़े हैं, फिर आपके पास आता हूं। सवर्ण वोटर लखनऊ में इस बार के लोकसभा चुनाव में किसको वोट कर रहा है? तो 80% सवर्ण वोटर BJP को वोट करता हुआ इस सर्वे में नजर आ रहा है। 13% समाजवादी पार्टी, बीएसपी को 3 और अदर्स को 4। क्या कहना चाहेंगे मान? सर्वे में आप बहुत पीछे हैं,
एक बायोडाटा मेरे पास भी आया, एक बायोडाटा मेरे पास भी आया सर, 100 के 100% भाजपा के पास ही जा रहा होगा और हम लोग के पास तो लेना होगा ना सर।
सर देखिए ये सर्वे कुछ लोगों के बीच में है, हो सकता है त्रुटि हो सकती है, हो सकता है कि ऐसे लोगों के बीच में सर्वे हुआ जो BJP माइंडेड हो, लेकिन जो सच्चाई है लखनऊ की, राकेश त्रिपाठी जी यहाँ लखनऊ विश्वविद्यालय से पढ़े हुए हैं, यहाँ
पूरे लखनऊ में होल्डिंग लगी है सर, पूरे लखनऊ में होल्डिंग लगी है, पूरे लखनऊ में होल्डिंग लगी है सर, पूरे लखनऊ में होल्डिंग लगी है सर। इसके बारे में कहना आपने
आधा उत्तर प्रदेश का छात्र यहाँ पे पढ़ाई करता है।
आप सर्वे से सहमत नहीं है?
पूरे लखनऊ
आप क्या कहना चाहते हैं?
सर मैं एक मिनट लूंगा, एक लाइन बोलनी है, एक लाइन, सॉरी एक मिनट नहीं, 10 सेकंड में ही बात खत्म कर दूंगा।
जल्दी जल्दी, 10 सेकंड। हाँ 10 सेकंड।
ये जनता बनाम भाजपा है, ना कि गठबंधन बनाम भाजपा है। ये जनता बनाम भाजपा।
जनता बनाम भाजपा,
एक मिनट सर, एक मिनट। शिक्षा, रोजगार, स्वास्थ्य, नौकरियां, महंगाई, सुरक्षा, ये 10 सालों में हमें नहीं मिली, हमें नहीं मिली।
ठीक है। जनता बनाम भाजपा की लड़ाई है या विपक्ष बनाम भाजपा है?
ये विपक्ष बनाम भाजपा की लड़ाई है, जनता बनाम नहीं है। विपक्ष बनाम भाजपा की लड़ाई है। ये विपक्ष और BJP की लड़ाई है। और ये जो आप देखिए कैसे बटा हुआ है।